सब्सक्राइब कीजिए SP Education चैनल को और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए सबसे पहले हमारे वीडियोस को देखने के लिए।
Hello everyone, welcome to our channel SP Education. तो अपनी आज की क्लास में हम लोग अपने पॉलिटी के लेक्चर को आगे कंटिन्यू करने वाले हैं। तो अपनी प्रीवियस पॉलिटी की क्लासेस में हम लोग क्या-क्या कवर कर चुके हैं। हम लोगों ने बेसिक क्लास में, इंट्रोडक्शन क्लास में देखा था कि पॉलिटी एग्जैक्टली क्या होती है। एंड पॉलिटी के बाद हम लोगों ने कवर किया था कि कॉन्स्टिट्यूशन, जो हमारा पूरा सिलेबस होता है, ये कॉन्स्टिट्यूशन किस तरीके से बना। प्रॉपर हिस्ट्री में जाके हम लोगों ने देखा था कि फ्रेमिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में, कॉन्स्टिट्यूशन के निर्माण में, संविधान के निर्माण में किन-किन लोगों ने इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा है, किस तरीके से over the period of time ये आपका संविधान जो है ये क्रिएट हुआ है। उसके बाद हम लोगों ने डिस्कशन स्टार्ट की थी किस पे, प्रियम्बल पे। किस पे हम लोगों ने डिस्कशन स्टार्ट की थी, प्रियम्बल पे। हम लोगों ने देखा था कि ये जो संविधान की प्रस्तावना होती है ये एग्जैक्टली क्या होती है, ये किस तरीके से वर्क कर रही है, ये सब लोग हमने डिटेल में ये सारा टॉपिक स्टडी किया था। <coughs> तो अपनी आज की क्लास में, सॉरी, हम लोग अपनी आज की क्लास में जो टॉपिक लेने वाले हैं वो है features, salient features of the Indian constitution. <coughs> देखिए, कोई भी टॉपिक जब हम पढ़ते हैं तो हमें सबसे पहले क्या पता होना चाहिए, उस टॉपिक का मीनिंग पता होना चाहिए। ठीक है, फीचर्स से मैं बात करूं तो हम यहाँ पे पढ़ेंगे संविधान की विशेषताएं क्या-क्या हैं। ठीक है, हिंदी में जितना पॉसिबल होगा वो यहाँ पे हम लोग करके चलेंगे। तो हम यहाँ पे देखेंगे संविधान की क्या-क्या विशेषताएं हैं एग्जैक्टली। ठीक है, तो यहाँ पे संविधान की जब मैं विशेषता की बात कर रही हूं तो संविधान का मीनिंग हम लोगों ने देखा था। क्या देखा था हम लोगों ने कि ये क्या है, एक रूल बुक है। क्या है, रूल बुक है, जिसमें क्या मेंशन है, लॉ मेंशन है। <coughs> जो किसके लिए मेंशन है, आपकी गवर्नमेंट, सरकार और उसके सिस्टम के लिए, यानी गवर्नमेंट और पीपल के लिए। इन दोनों के बीच में एक क्या करती है, रिलेशन स्टैब्लिश करती है, एक संबंध स्थापित करती है। मतलब एक गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, उसके बाद लोग जो यहाँ पे रहते हैं, इस कंट्री में रह रहे हैं, उनको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये सारे रूल्स कहाँ मेंशन है, ये सारे रूल हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है। अब जब हम बात कर रहे हैं फीचर्स की, तो देखिए फीचर्स जब हम आज की क्लास पूरी कंप्लीट कर लेंगे तो फीचर्स के बाद आप लोग इस एबल हो जाओगे कि आप बता पाओगे कि आपको पूरे कॉन्स्टिट्यूशन में एग्जैक्टली क्या-क्या पढ़ना है, हमें पूरे संविधान में एग्जैक्टली क्या-क्या पढ़ना है। बहुत सारी बातें हैं जिनका जिक्र हम करेंगे, जिनकी चर्चा हम करेंगे, जिनको डिस्कस हम करेंगे। बहुत डिटेल में सब कुछ नहीं पढ़ेंगे क्योंकि पूरा कॉन्स्टिट्यूशन का एक तरीके से मैं बात करूं इंडेक्स या पूरे कॉन्स्टिट्यूशन के टॉपिक्स, जो भी पूरे कॉन्स्टिट्यूशन के टॉपिक्स हैं ना इन डिटेल में उनके नाम तो एटलीस्ट आज हम टच कर ही लेंगे फीचर्स में कि कॉन्स्टिट्यूशन में ये होता है, कॉन्स्टिट्यूशन ऐसा, कॉन्स्टिट्यूशन में ये चीज प्रेजेंट है, बट उसको डिटेल में जब हम स्टडी करेंगे तो अपनी अगली क्लास से हम वन बाय वन उन टॉपिक की डिस्कशन करना स्टार्ट कर देंगे। ये बेसिक बात हुई है। अब हम स्टार्ट करते हैं फीचर्स को। तो जब मैं बात कर रही हूँ फीचर्स की, तो देखिए हमारा पहला फीचर क्या हो जाता है। प्लीज पेन कॉपी साथ में लीजिए और इसको साथ साथ लिखते चलिए, जो जो बात हम यहाँ पे लिख रहे हैं और हम बोल के चल रहे हैं, ठीक है। जब मैं बात कर रही हूं पहले फीचर की, तो पहले फीचर में हम बोर्ड में क्या देख रहे हैं, it is the lengthiest and written constitution, ठीक है। सबसे लंबा मतलब लेंथिएस्ट मतलब क्या होता है, बड़ा ना, तो सबसे लंबा अगर मैं बात करूं, ठीक है, और अगर मैं आपसे बात करूं किसकी, सबसे लंबा और रिटर्न मतलब क्या होता है, लिखित संविधान। अब दो वर्ड है हमारे पास, लेंथिएस्ट एंड रिटर्न। मैं इस कॉन्स्टिट्यूशन को, मैं हमारे संविधान को लेंथिएस्ट क्यों कह रही हूं, क्योंकि ये सबसे बड़ा है। क्वेश्चन is क्यों ये सबसे बड़ा है। आपने देखा था ना, मैंने जब डिस्कस किया था आपसे, मैंने आपको बताया था कि हमारे संविधान को बनने में, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को बनने में total two years eleven month, two years eleven month और अप्रॉक्स 18 डेज लगे हैं। अब मुझे बताओ, इतना टाइम लगा के बनाया तो चार पेज की समरी तो रेडी नहीं की होगी। मतलब इतना टाइम लगाया आपने, इतने सारे फैक्टर पे डिस्कशन किया, तो हम कोई चार पेज की समरी तो रेडी करेंगे नहीं। तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बहुत बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन है। जिस टाइम पे मेरा कॉन्स्टिट्यूशन बन के रेडी हुआ, मेरा मीन्स हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बन के रेडी हुआ, उस टाइम पे कॉन्स्टिट्यूशन में क्या-क्या चीजें थी। उस टाइम पे कॉन्स्टिट्यूशन में एक था हमारा प्रियम्बल, जिसे हम लोग डिटेल में पढ़ चुके हैं। उस टाइम में कॉन्स्टिट्यूशन में थे कुछ आर्टिकल, कितने आर्टिकल, 395 आर्टिकल्स। उस टाइम पे थे कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ पार्ट्स, कितने पार्ट्स, 22 पार्ट्स। उस टाइम पे थे कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ शेड्यूल्स, कितने शेड्यूल्स, 8 शेड्यूल। क्लियर हुआ? यहाँ पे हमने कॉन्स्टिट्यूशन के कितने आर्टिकल्स, कितने पार्ट्स और कितने शेड्यूल थे जब बन के तैयार हुआ। आप देख रहे हो ये भी अपने आप में कम नहीं है, ये भी अपने आप में कम नहीं है। एंड एट प्रेजेंट अगर मैं अभी की आपसे बात करूं तो प्रियम्बल तो हमारे पास है ही है, ये था ओरिजिनल जब कॉन्स्टिट्यूशन बना उस टाइम पे। अब अगर मैं आपसे एट प्रेजेंट की बात करूं, प्रेजेंट सिनेरियो में हमारे पास क्या सिचुएशन है, प्रेजेंट सिनेरियो में मेरे पास सिचुएशन है कि मेरे पास है 498 आर्टिकल्स, अभी 498 आर्टिकल्स है मेरे पास, 25 मेरे पास पार्ट्स हैं और मेरे पास टोटल 12 शेड्यूल है। ये क्या ऐड हुआ है, क्या चीजें हुई हैं, ये तो आगे डिटेल में जब हम पढ़ेंगे तब हम देखेंगे कि क्या-क्या चीजें ऐड हुई हैं, ये 8 से 12 शेड्यूल कैसे बने हैं, ये 22 से 25 पार्ट कैसे बने हैं। इन अवर नेक्स्ट लेक्चर्स ये सब चीजें देखेंगे। बट आप देख रहे हैं कि ये शो कर रहा है कि आपका कॉन्स्टिट्यूशन कितना बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन है। नाउ क्वेश्चन आता है कि व्हाट इज द रीजन कि आपका कॉन्स्टिट्यूशन इतना बड़ा है, मतलब इतने सारे पार्ट, इतने सारे आर्टिकल्स, तो इसका क्या रीजन है। तो नाउ हमने क्वेश्चन रेज किया वाई। अब वाई का आंसर हम यहाँ पे लेंगे। तो वाई के आंसर के लिए सबसे पहला पॉइंट जो आपके पास आता है, <coughs> सॉरी, वो क्या है, देखिए एक तो हमारा ज्योग्राफिकल एरिया की मैं बात करूं, ठीक है, हमें पता होना चाहिए कि हमारा जो ज्योग्राफिकल एरिया है वो अपने आप में कितना बड़ा है। इंडिया का ज्योग्राफिकल एरिया इतना बड़ा है, प्लस यहाँ पे हम बात करते हैं यूनिटी इन डाइवर्सिटी की। इतने अ, मतलब इतने डिफरेंट डिफरेंट रिलीजन के लोग, कल्चर के लोग, कास्ट के लोग यहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे इतने सारे लोगों की विशेस एंड एस्पिरेशंस, उनकी इच्छाओं को हमें क्या करना था, ध्यान में रख के कॉन्स्टिट्यूशन को बनाना था। तो इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशन की जो लेंथ है वो अपने आप में बड़ी होनी थी, क्योंकि हमें सबकी इच्छाओं का क्या करना था, ध्यान में रखना था। प्लस देखिए एक और फैक्ट यहाँ पे है जो अब वैल्यू नहीं रखता है इतनी, कि जब कॉन्स्टिट्यूशन बना तब आपको पता है जम्मू कश्मीर का इशू था, तो जम्मू कश्मीर के अलग से प्रोविजन यानी आर्टिकल 370 जो हम देखते थे कॉन्स्टिट्यूशन में, वो हमें अलग से देखने को मिलता था। मतलब जम्मू कश्मीर के कुछ अलग प्रोविजन हमारे संविधान में देखने को मिलते थे, लेकिन अब वो आर्टिकल रिपेल हो गया है, अब वो चीज कैंसिल हो चुकी है, बट स्टिल एक रीजन वो भी था अगर हम यहाँ पे लिखने की ट्राई करते। अब उसको नहीं लिखेंगे, अगली बात देखते हैं। उसके अलावा भी बहुत रीजन है, सिर्फ वही एक रीजन नहीं था, ठीक है। <coughs> सॉरी, उसके अलावा हम बात करते हैं कि जो हमारा स्टेट है एंड यूनियन है, हमारे जो स्टेट्स हैं और ये जो पूरी यूनियन है, इनका हमने एक ही कॉन्स्टिट्यूशन बनाया है। हमने ये नहीं कहा ये इंडिया एज अ होल का कॉन्स्टिट्यूशन है और ये आपके अलग-अलग स्टेट का, ये यूपी का प्रॉपर हो गया, ये महाराष्ट्र का हो गया, ये झारखंड का हो गया, ऐसे अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूशन हमने नहीं बना रखे हैं। हमने सारे स्टेट के कॉन्स्टिट्यूशन और यूनियन के कॉन्स्टिट्यूशन को मर्ज करके ही एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाया है। तो जब हम सारे स्टेट्स की बात भी उसमें प्रेजेंट करेंगे तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की लेंथ अपने आप में ही क्या हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी, ठीक है। थर्ड अगर मैं बात करूं आपसे तो हम यहाँ पे देखते हैं कि हमें बहुत सारे माइनॉरिटीज के इंटरेस्ट को भी प्रोटेक्ट करके चलना था। मतलब बहुत सारे माइनॉरिटी सेक्शन भी थे उस टाइम पे हमारे यहाँ पे, तो उनको हमें आज भी है, मतलब माइनॉरिटीज वगैरह के बारे में डिटेल में हम कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन क्या बने हैं, संविधान में इनके बारे में क्या-क्या बातें हैं, क्या-क्या इनको प्रोटेक्ट करने के लिए आर्टिकल्स हैं, क्या-क्या इनको प्रोटेक्ट करने के लिए राइट्स हैं, ये सब हम लोग देखेंगे। बट माइनॉरिटीज के इंटरेस्ट को भी, माइनॉरिटीज के हित को भी हमको सोच के चलना था। तो एक पॉइंट हो गया माइनॉरिटीज वाला। इसके अलावा मैं बात करूं तो हम देखेंगे कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है ना, ये बनाया था लॉयर्स ने। ये किसने बनाया था? लॉयर्स के द्वारा बनाया हुआ था। किसके द्वारा बनाया हुआ था? लॉयर्स के द्वारा। अब हमें पता है कि लॉयर्स की बात को, एक बात को 10 तरीके से कहने की आदत होती है, बिकॉज वो कहीं पे भी फंसना नहीं चाहते। They know the legal term, उनको कानून पता है, उनको लीगैलिटी पता है, तो वो एक बात को इतने तरीके से कह देंगे कि उनके फंसने का चांस बिल्कुल नील हो जाएगा कि हमने तो ये बात इस पॉइंट में कवर करी है, हमने ये चीज इस तरीके से कवर करी है। तो देखो henceforth, hereby, this is to say, मतलब ऐसे बहुत सारे टर्म्स होते हैं, ठीक है। आप ओरिजिनली कॉन्स्टिट्यूशन अभी तो हम समझ रहे हैं डिराइव करके सिंपल फॉर्म में, बट अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन का एक एक आर्टिकल पढ़ेंगे तो हमें ऐसी बहुत सारी टर्म्स देखने को मिलेंगी जो लाइन पढ़ के जो है हमारा दिमाग बिल्कुल से कंफ्यूज हो जाएगा।
तो अभी नहीं पढ़ना है, एक बार पहले पूरी कहानी पढ़ लो कॉन्स्टिट्यूशन की, क्या होता है, सारे आर्टिकल, पार्ट, शेड्यूल सब समझ लो, उसके बाद अगर आपको लगे तो आप कॉन्स्टिट्यूशन के प्रॉपर कुछ टर्म उठा के देख सकते हो। ठीक है, जो बच्चे लॉ पढ़ रहे होंगे, जो लॉ से बैकग्राउंड रिलेटेड हैं, प्रॉपर लॉ की तैयारी कर रहे हैं या अपने ग्रेजुएशन लेवल पे उन्होंने लॉ एज अ सब्जेक्ट पढ़ा है, तो उन्हें पता होगा कि लीगल टर्म्स में थोड़ा बहुत किस तरीके से उलझाया जाता है। तो ये भी एक रीजन था जिस वजह से मेरे कॉन्स्टिट्यूशन की क्या हो गई, लेंथ जो है वो इतनी ज्यादा इंक्रीज हो गई। तो हमने देखा कि क्या रीजन है मेरे कॉन्स्टिट्यूशन के लेंदी होने के, जब मैं उसे कह रही हूं कि वो लेंदीएस्ट कॉन्स्टिट्यूशन है। ठीक है, दूसरा वर्ड मैंने यहाँ पे यूज करा है रिटर्न, कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन एक रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है। ठीक है, ये सारी बातें आपने अपने पास लिख ली। अब हम बात कर रहे हैं कि मेरा कॉन्स्टिट्यूशन एक रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है, तो मुझे इस रिटर्न के बारे में बताओ। अब रिटर्न क्या होता है? अगर मैं कह रही हूं कि रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है तो एक वर्ड कुछ अनरिटन भी एग्जिस्ट करता होगा। जब मैं कह रही हूं रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है तो मेरे पास एक वर्ड अनरिटन भी होगा। तो क्या रिटर्न अनरिटन का मतलब क्या होता है कि ये कॉन्स्टिट्यूशन लिखा हुआ है और ये कॉन्स्टिट्यूशन लिखा हुआ नहीं है? ऐसा नहीं होता। किसी भी कंट्री में ऐसा नहीं होता कि मैं कहूं कि ये कॉन्स्टिट्यूशन पूरी तरीके से एब्सोल्युटली रिटर्न है या एब्सोल्युटली अनरिटन है। तो उसके लिए मुझे पहले समझना पड़ेगा कि रिटर्न क्या होता है और अनरिटन क्या होता है। मैंने आपको पूरी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की कहानी बताई थी, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाने की मांग रखी, किस तरीके से बनी, किस तरीके से उसने संविधान बनाना शुरू करा। तो ये जो संविधान सभा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की मैंने आपको बात बताई थी, तो रिटन कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब होता है वो प्रोविजन, वो सारी बातें जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने संविधान बनाते हुए लिख दी कि ये ये चीजें कॉन्स्टिट्यूशन में होनी चाहिए, ये बेसिक बातें, ये बेसिक प्रोविजन कॉन्स्टिट्यूशन में होने चाहिए। यानी कि रिटन कॉन्स्टिट्यूशन मतलब क्या होता है, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने मतलब संविधान सभा ने, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली क्या है, संविधान सभा, ठीक है, संविधान सभा ने संविधान बनाते हुए जो बातें संविधान में लिख दी, ठीक है, वो सारी चीजें हम किस फॉर्म में इंक्लूड करते हैं कि ये रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है, ये वाला जो पार्ट है ये रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन हो गया। और उसके अलावा over the period of time जो कुछ रूल्स की वजह से आपके कुछ चार्टर्स, रूल्स, चार्टर वगैरह आते हैं, ट्रेडिशन की वजह से जो चीजें over the period of time change हुई वो क्या कहलाती हैं, अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन। क्या कहलाती हैं? <coughs> सॉरी, अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन। देखिए सबसे पहला रिटन कॉन्स्टिट्यूशन किसका था? अमेरिका का। सबसे पहला रिटन कॉन्स्टिट्यूशन किसका? अमेरिका का। हम बात करें तो इंडिया एंड अमेरिका में प्रॉपर हम देख सकते हैं रिटन कॉन्स्टिट्यूशन। और यहाँ पे अगर मैं आपसे एक एग्जाम्पल की बात करूं तो यहाँ पे हम एग्जाम्पल ले सकते हैं न्यूजीलैंड का।
ओके, यहाँ पे हम एग्जाम्पल ले सकते हैं न्यूजीलैंड का। तो अब जब हम रिटन एंड अनरिटन की बात कर रहे हैं तो जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बना गई वो सारे रिटन पार्ट, और जो बाद में over the period of time अलग अलग चीजों की वजह से, कुछ रूल्स की वजह से, कुछ लॉज की वजह से, कुछ प्रॉपर ट्रेडिशन कल्चर की वजह से हमने यहाँ पे चेंजेस करे, वो क्या हो जाते हैं, वो हो जाते हैं अनरिटन के पार्ट। ठीक है, अब मुझे ये बताइए कि ये चीजें जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने लिख दी, इनको चेंज करना क्या आसान पड़ेगा या जो आप over the period of time बना रहे हो उनको चेंज करना? सिंपल सी बात है, ये चीज रिटर्न है तो इसको चेंज करना कंपैरेटिवली मुश्किल पड़ता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम इसे चेंज कर ही नहीं सकते, समझ रहे हैं? इसको चेंज करना कंपैरेटिवली मुश्किल पड़ता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम इसे चेंज कर ही नहीं सकते। तो इसका मतलब रिटर्न वाला जो पार्ट है ये एक हद तक हमारा रिजिड भी होता है प्लस फ्लेक्सिकल, फ्लेक्सिबल भी होता है, मतलब ठोस भी है और लोचशील भी है। फ्लेक्सिबल या इलास्टिक मतलब क्या होता है कि वो चीज क्या है, लोचशील है, थोड़ी सी उसमें बदलाव लाना पॉसिबल है, बदलाव आ सकता है, ठीक है। और रिजिड मतलब क्या होता है, बिल्कुल ठोस, जो चीजें बदली जानी मुश्किल होती है। तो यहाँ पे बदला जाना मुश्किल है कुछ पार्ट, और कुछ चीज आसानी से बदल सकते हो। याद करो प्रीवियस क्लास, याद करो प्रियम्बल की बात, याद कीजिए केशवानंद भारती केस। मैंने आपको क्या बताया था उस केस में, क्या बोला गया कि हम अपने प्रियम्बल को, प्रियम्बल हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है, और हम अपने प्रियम्बल को क्या कर सकते हैं, यस हम अपने प्रियम्बल में चेंज कर सकते हैं, अमेंडमेंट ला सकते हैं, संशोधन ला सकते हैं, लेकिन हम उसके बेसिक स्ट्रक्चर को बिल्कुल भी चेंज नहीं कर सकते। यानी वो बेसिक स्ट्रक्चर वाला पार्ट क्या हो गया, रिजिड, एंड बाकी चीजें जो आप चेंज कर सकते हो वो क्या हो जाती है, फ्लेक्सिबल। ठीक है, वही मैं बात करूं अनरिटन की, तो अनरिटन में आप देखेंगे कि unwritten constitution rules laws over the period of time इन चीजों से बना है, तो इसमें चेंज लाना तो बहुत ही आसान है, तो यहां तो रिजिड वर्ड यूज करने का कोई मतलब ही नहीं है। ये क्या होता है, अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन पूरी तरीके से फ्लेक्सिबल होता है। ठीक है, तो एक बार हम इसको डिटेल में दोबारा देख लेंगे। रिटन अनरिटन, रिटन का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि ये लिखा हुआ है और अनरिटन लिखा हुआ नहीं है। कोई भी कंट्री में पूरी तरीके से एब्सोल्यूट रिटन और एब्सोल्यूट अनरिटन नहीं होता है। अ मिक्सचर ऑफ बोथ, दोनों का एक जो होता है ना संगम टाइप, एक दोनों की जो मिक्सचर है वो देखने को मिलती है। अभी मैंने आपको प्रूफ करके दिखा दिया, इंडिया के कंटेक्स्ट में हमने प्रूफ करके देखा कि कैसे हम बेसिक स्ट्रक्चर को चेंज बिल्कुल नहीं कर सकते हैं एंड रिमेनिंग पार्ट में हम चेंज ला सकते हैं। यहां तक की कहानी हमें समझ में आई। यानी कि जब मैं कह रही हूं अपने कॉन्स्टिट्यूशन को कि वो लेंथिएस्ट एंड रिटन है, तो why I am saying this, ऐसा मैं क्यों कह रही हूं, इसका आंसर हमें यहां पे मिल गया। पहला फीचर हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट फीचर पे। तो जब हम अपने नेक्स्ट फीचर की बात करते हैं तो इसमें हमारे पास देखने को मिलता है कि it is derived from various sources. देखो फर्स्ट टाइम समझ रहे हो, ध्यान से समझो, बेसिक बातें भी बता रही हूँ, जिन्होंने पढ़ा है उनके लिए हो सकता है नोन चीजें हों ये सारी, तो मैं बार बार बोलती हूँ कि वो लोग सिर्फ रिवाइज करेंगे, लेकिन जिन्होंने नहीं पढ़ा है अब तक उनके लिए ये बहुत बेसिक से भी बताने की जरूरत है चीजें।
ठीक है ना। तो जब मैं कह रही हूं कि मेरा कॉन्स्टिट्यूशन बहुत अलग-अलग सोर्सेज से आया है, मतलब देखो आपको पता है जब हम आजाद हुए, हम आजाद कब हुए थे, ब्रिटिशर कब गए थे, 1947 में, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन कब बन के फ्रेम होके हमारे पास आया, 1950 में, बिल्कुल ठीक बात है। तो जब मैं ये बात आपसे कह रही हूं, मतलब इस टाइम पे बहुत सी कंट्री डेमोक्रेटिक हो चुकी थी, बहुत सी कंट्री में industrialisation, urbanisation, modernisation, political system strengthen था, सब कुछ चीजें प्रेजेंट थी, <coughs> ठीक है। <coughs> सॉरी, इंडिया अभी बहुत सी कंट्रीज से पीछे था इस मैटर में। तो जब हम कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे थे, जब हमारे यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था, तो यहाँ पे बैठ जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बैठ रही थी, डिस्कशन कर रही थी, वो अलग-अलग कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन को क्या कर रही थी, कंपेयर कर रही थी। वो देख रही थी कि ये पार्ट हमारे यहाँ पे अप्लाई हो सकता है और हो सकता है तो कैसे हो सकता है। तो जब बी आर अंबेडकर से ये बात बोली भी गई, अभी हम देखेंगे क्या क्या चीज कहां कहां से ली गई है, जिसको आप दो तीन बार पढ़ेंगे क्योंकि ये याद रखना इंपॉर्टेंट है, इसके क्वेश्चन पेपर में बनते ही बनते हैं, तो इस प्रॉपर पॉइंट में टाइम देके चलेंगे थोड़ा सा, ठीक है। तो जब बी आर अंबेडकर से बोला गया कि आपने तो कॉन्स्टिट्यूशन को कॉपी पेस्ट करके बना दिया, तो बी आर अंबेडकर ने कहा ये कोई कॉपी पेस्ट नहीं है, I am not rank sizing the thing, मतलब यहाँ पे मैं कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ भी ऐसा नहीं कर रहा हूं। तो यहाँ पे मैंने अलग-अलग जगह से, अलग-अलग कंट्रीज से जो चीजें अच्छी लगी उसे अडॉप्ट करा, तो मेरे अकॉर्डिंग ये चीज गलत बिल्कुल भी नहीं है। तो और ये सही भी है कि आप दूसरों के यहाँ से चीजें सीख रहे हो, जो आपके यहाँ पे जिस तरीके से अप्लाई हो सकती है आपने उस तरीके से उसको अप्लाई किया। तो अब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बेसिकली तीन पार्ट में हम इसको डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो अपने कॉन्स्टिट्यूशन का जो प्रॉपर मैं बोलूं स्ट्रक्चरल पार्ट है, क्या बोलूंगी, स्ट्रक्चरल पार्ट है। स्ट्रक्चरल क्या होता है, स्ट्रक्चरल होता है संरचनात्मक, कि किस तरीके से प्रॉपर ये ढांचा बना हुआ है आपके कॉन्स्टिट्यूशन का। तो जो ये स्ट्रक्चरल पार्ट है, यानी कि जो संरचनात्मक पार्ट है, ठीक है, संरचनात्मक पार्ट है हमारे यहाँ का, वो संरचनात्मक पार्ट मैंने कहां से लिया है, वो संरचनात्मक पार्ट मैंने लिया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, ठीक है। 1935 आजादी से पहले एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया जिसमें बहुत सारी चीजें मेंशन थी, तो वहां से मैंने अपने कॉन्स्टिट्यूशन का मेजर पार्ट लिया है। अपने कॉन्स्टिट्यूशन का एक बहुत बड़ा पार्ट मैंने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के फीचर से क्या करा है, ड्रॉ करा है। यहां तक की बात समझ में आई, ठीक है। उसके बाद क्या है, ठीक है, आपने ये वाला पार्ट तो यहां से ले लिया। उसके बाद मैं बात करती हूँ सेकेंड पार्ट की। मेरे यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन का जो फिलोसॉफिकल पार्ट है, फिलोसॉफिकल यानी कि जो आइडियोलॉजिकल पार्ट है, क्या फिलोसॉफिकल पार्ट मतलब किस पार्ट को फिलोस-, जो है फिलोसॉफिकल पार्ट बोल रहे हो। तो मेरे यहाँ पे जो मेरे पास फंडामेंटल राइट्स हैं और मेरे जो डीपीएसपी हैं, मैं इनको कह रही हूं कि ये मेरा फिलोसॉफिकल पार्ट है जो कॉन्स्टिट्यूशन की फिलोसफी को शो करता है, ठीक है। तो ये जो पार्ट मैंने लिया है, ये फिलोसॉफिकल वाला पार्ट मैंने लिया है अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से और आयरिश के कॉन्स्टिट्यूशन से, मतलब आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से, ठीक है।
बिल्कुल ठीक बात है। ये तीन ब्रॉड कैटेगरी डिवाइड की गई हैं, तीन ब्रॉड कैटेगरी डिवाइड की गई हैं। उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी हर चीज कहां कहां से ड्रॉ की गई है ये भी हम देख के चलेंगे। तो ठीक है, ये दूसरी पार्ट आपकी समझ में आई। तीसरी पार्ट फिर क्या है? तीसरा पार्ट है मेरा पॉलिटिकल पार्ट। तीसरा पार्ट है मेरा पॉलिटिकल पार्ट, मतलब मेरा राजनीतिक भाग। कॉन्स्टिट्यूशन में जो भी राजनीति से रिलेटेड है, राजनीति से रिलेटेड क्या मतलब, आप राजनीति से रिलेटेड किसको कह रहे हो? राजनीति से रिलेटेड हम कह रहे हैं कि आपका जो कैबिनेट होता है प्रॉपर, आपका जो कैबिनेट होता है प्रॉपर, प्लस आपका एग्जीक्यूटिव एंड लेजिस्लेटिव, आपका कार्यपालिका और विधायपालिका में जो संबंध होता है, ये सब चीजें जो पॉलिटिकल पार्ट से रिलेट करती हैं, जो राजनीतिक पार्ट से रिलेट करती हैं, ये आपने कहां से ली है? तो ये हमने ली है ब्रिटेन के कॉन्स्टिट्यूशन से। ये हमने ली है कहां से? ब्रिटेन के कॉन्स्टिट्यूशन से। तो ये तो तीन मेजर कैटेगरी डिवाइडेशन था। क्या था? तीन मेजर कैटेगरी डिवाइडेशन था। उसके बाद हम बात करते हैं कुछ छोटी छोटी चीजों की। अब ये प्रॉपर काफी सारे पार्ट्स हैं, आप इसका प्रॉपर स्क्रीनशॉट ले लीजिए पॉज करके, या फिर वीडियो को लिख लीजिए। इन सारी चीजों को हमें लर्न करना है। टाइम टू टाइम मैं आपको इसको बताती भी रहूंगी अगली क्लासेस में। प्लस ऐसे नहीं याद होंगी, मुझे भी पता है, एकदम से देख के डरने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। विल मेक ट्रिक्स, हम इसकी ट्रिक्स बनाएंगे कि किस तरीके से इनको याद कर सकते हैं। अभी पहले एक लेवल तक कॉन्स्टिट्यूशन को समझ लो, बाद में कुछ क्लासेस बाद हम इस अपनी सीरीज में ट्रिक्स की क्लासेस भी ऐड करेंगे कि कैसे आप चीजें लर्न कर सकते हो ये सारी। तो इसको हम करेंगे ट्रिक्स की हेल्प से, तो डरने की कोई बात नहीं है इससे, बस अभी सुन लीजिए, पढ़ लीजिए एक बार, जितना याद रहता है वेल एंड गुड, जो नहीं याद रहेगा उसको बिल्कुल भूल जाइए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। देखिए, हमने बोला गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से हमने कुछ चीजें ली हैं, तो क्या-क्या चीजें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से ली हैं? ये फेडरल स्कीम वाला पार्ट, गवर्नर का ऑफिस। अब क्वेश्चन आ रहा होगा दिमाग में, हम ये पहली बार पढ़ रहे हैं, हम पहले से पढ़े हुए स्टूडेंट नहीं है, जो इन बच्चों ने बिल्कुल नया देख रहे हैं तो उन्हें नहीं पता ये फेडरल क्या होता है, उन्हें नहीं पता ये गवर्नर क्या होता है, नहीं पता अभी, तो कोई बात नहीं, नहीं पता, बस पढ़ सकते हो ना, रीडिंग आती है, इसको सुन के रखिए। आगे जब पढ़ेंगे तो आपके दिमाग में आना चाहिए, जब भी हम गवर्नर पढ़ेंगे तो आपके दिमाग में आना चाहिए, अच्छा ये तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से हमने पॉइंट इसके पिकअप करे हैं। Is that clear? उसके बाद जो हमारा जुडिशरी वाला पार्ट है, ठीक है, जुडिशरी क्या, लॉ सिस्टम, ये सुप्रीम कोर्ट वगैरह वाले जो कंसेप्ट होते हैं। उसके बाद आपकी जो पब्लिक सर्विस कमीशंस होती हैं, पब्लिक सर्विस कमीशंस क्या, यूपीएससी, एसपीएससी, ये सब जो कंसेप्ट है, इमरजेंसी के कुछ प्रोविजन और कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव डिटेल्स जो है वो हमने कहाँ से ली है, कहाँ से डिराइव की है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से, ठीक है। उसके बाद ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से क्या क्या लिया, इतने साल ये राज करके गए हैं, यहाँ पे सारे सिस्टम सेट करके गए हैं, तो ब्रिटेन से क्या क्या चीजें ली हैं आपने, ठीक है। हमारा जो पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट हम फॉलो करते हैं वो हमने यहीं से लिया है, रूल ऑफ लॉ का कंसेप्ट लिया है, लेजिस्लेटिव प्रोसीजर यहाँ से लिया है, सिंगल सिटीजनशिप जो इंडिया फॉलो करता है, अभी देखेंगे इसे भी, वो हमने यहाँ से लिया है, कैबिनेट सिस्टम यहाँ से लिया है हमने, ठीक है, रिट्स का कंसेप्ट हमने यहाँ से लिया है।
रिट्स क्या होती है that also will see. Parliamentary privileges and bicameralism का कंसेप्ट भी हमने यहाँ से लिया है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अब आ जाइए यूएस से आपने क्या क्या लिया है, तो जो आप फंडामेंटल राइट्स पढ़ते हैं, क्लेम करते हैं, जो सिटीजन कहते हैं कि this is my fundamental right, आप मेरा राइट वॉयलेट नहीं कर सकते हो, गवर्नमेंट मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकती है, इस चीज का तो मुझे फंडामेंटल राइट है। अभी बेसिक पीछे इतने सारे इंसिडेंट हुए हैं, आप देखिए ना, सी ए एन आर सी का प्रोटेस्ट और ये सब कहानी, इनमें तो बहुत ज्यादा ये सब चीजों का यूज किया गया है कि we have right to speak, हमें तो फ्रीडम ऑफ स्पीच है, ये सब कुछ है। तो फंडामेंटल राइट्स आपके पास अवेलेबल होते हैं। Independence of judiciary, judiciary independent होके काम करती है। सुप्रीम कोर्ट, आपके जो कोर्ट वाला सिस्टम है, सारा सिस्टम नॉर्मल लैंग्वेज में समझो तो ये किसी पे डिपेंडेंट नहीं है अपने डिसीजन के लिए, ये किसी और के बेसिस पे अपने डिसीजन नहीं लेता। तो ये जो कंसेप्ट हम फॉलो कर रहे हैं ये कहाँ से लिया है हमने, यूएस से लिया है। जुडिशियल रिव्यू का कंसेप्ट, ठीक है। उसके बाद इंपीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट को अगर उसकी पोस्ट से हटाना होता है तो वो इंपीचमेंट कहलाता है, तो ये कंसेप्ट यूएस से लिया है। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस को किस तरीके से रिमूव करना है, वाइस प्रेसिडेंट को किस तरीके से हटाना है, ये सब कंसेप्ट भी कहां से लिया है, यूएस के कॉन्स्टिट्यूशन से, ठीक है। आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से क्या क्या लिया है आपने, डीपीएसपी हमने लिया आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से, ठीक है। Nomination of the member of Rajya Sabha and method of election of president, president को किस तरीके से इलेक्ट किया जाएगा, प्रेसिडेंट पढ़ेंगे तब देखेंगे, लेकिन हमने लिया कहां से है ये वाला कंसेप्ट, आयरिश के कॉन्स्टिट्यूशन से, ठीक है। उसके बाद आ गया कैनेडियन कॉन्स्टिट्यूशन। अब कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन से आपने क्या क्या लिया है, ठीक है, तो कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन से हमने क्या क्या चीजें ली हैं ये हम देखेंगे। तो हम हमने ये लिया है federation with a strong centre. अभी ये पॉइंट तो हम अभी ही डिस्कस करेंगे, ठीक है, wait for it. Vesting of residuary power in the centre, तीन टाइप की पावर होती है, आपको पता होगा ना, union list, state list, concurrent list. ये तो आपने पढ़ा है, union list, state list, concurrent list, and इनके अलावा रेजिड्यूरी पावर भी होती है कुछ जो रिमेनिंग रह गई, दैट आर रेजिड्यूरी पावर. तो वो रेजिड्यूरी पावर जो है वो किसके पास जाएंगी, वो पावर जानी चाहिए किसके पास, सेंटर के पास जानी चाहिए, ठीक है। <coughs> सॉरी, उसके बाद appointment of state governor by centre, state के जो भी गवर्नर होंगे उनको सेंटर अपॉइंट करेगा, और जो एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन होती है सुप्रीम कोर्ट की। ये सारी चीजें हमने कहां से ली हैं, ये सारी चीजें हमने ली हैं कनाडा से। यहां तक समझ में आया? इतना छोटा नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन, खत्म नहीं हुई है चीजें, ठीक है, बहुत चीजें पढ़नी है, पूरा देश चल रहा है, इतने करोड़ों आपके देशवासी यहाँ से चल रहे हैं, इतनी एडमिनिस्ट्रेशन चल रही है, तो बिल्कुल आप सोचो कि शॉर्टकट में निकल लेंगे इससे, तो शॉर्टकट में तो नहीं निकल सकते हम, है ना। ऑस्ट्रेलिया से क्या क्या लिया आप देखो, ऑस्ट्रेलिया से हमने लिया है हमारी कॉन्करेंट लिस्ट, अभी मैंने आपको लिस्ट बताई थी, ठीक है, अभी मैंने आपको लिस्ट बताई थी, union list, state list, concurrent list, will study, हम इसको पढ़ेंगे, बट अभी के लिए ये जो लिस्ट है कॉन्करेंट लिस्ट, ठीक है, ये वाला कंसेप्ट कहां से लिया, ऑस्ट्रेलिया से। ट्रेड की freedom, commerce and intercourse, joint sitting of the two houses of the parliament, ये सब कहां से लिया है, ऑस्ट्रेलिया से, ठीक है। उसके बाद हमने लिया है जर्मनी से हमने क्या क्या चीजें ली है, फंडामेंटल राइट सस्पेंड करना इमरजेंसी के टाइम पे। अभी पढ़ेंगे क्या है इमरजेंसी। इमरजेंसी के टाइम पे आपके नॉर्मल राइट यहाँ पे नहीं प्रेजेंट रहते। अभी ये भी अभी आज की क्लास में ये कंसेप्ट भी आपको समझ में आ जाएगा थोड़ा बहुत, ठीक है। उसके बाद हमने यूएसएसआर से क्या लिया है, यूएसएसआर यानी जो आज की डेट में रशिया है, यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हुआ था उस टाइम पे क्या बच गया था, मतलब क्या पार्ट यहाँ पे हमारे पास था, आज की डेट में क्या है, रशिया। सोवियत यूनियन था यानी यूएसएसआर था, वो आज की डेट में क्या है, रशिया। तो उससे आपने क्या क्या ली है, आपकी जो फंडामेंटल ड्यूटीज है, जस्टिस की जो हम बात करते हैं, मतलब सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल, प्रियम्बल में देखा था ना हम justice, social economic and political justice की बात करते हैं, तो ये सारी चीजें हमने कहां से ली है, यूएसएसआर से। फ्रेंच से आपने क्या लिया है, ये भी मैंने पिछली क्लास में आपको बताया था, लिबर्टी इक्वालिटी एंड फ्रेटर्निटी जो प्रियम्बल में लिखा है, कहां से लिया है हमने, फ्रेंच के कॉन्स्टिट्यूशन से। उसके बाद साउथ अफ्रीका के कॉन्स्टिट्यूशन से आपने क्या लिया है, जो कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करना है, मैंने थोड़ा बहुत डिस्कस करा था ना आपके साथ कि फ्लेक्सिबल कॉन्स्टिट्यूशन है, हम चेंज कर सकते हैं, it is a living document, ऐसा नहीं है जो लिख दिया वो लिख दिया, ठीक है। हमने क्या वर्ड यूज करा था कॉन्स्टिट्यूशन के लिए, we use the word living document, कि ये एक लिविंग डॉक्यूमेंट है। उसके अलावा हमने कहा था कि ये फ्लेक्सिबल है, ये लोचशील है, मतलब यहाँ पे चेंज आ सकते हैं, बदलाव लाने की पॉसिबिलिटी है। तो उस बदलाव लाने को क्या बोला जाता है, अमेंडमेंट, और हिंदी में फाइल से तो उसे बोला जाता है संविधान में संशोधन करना। तो यस, ये जो संशोधन करते हैं हम संविधान में, ये कंसेप्ट हमने लिया है साउथ अफ्रीका के कॉन्स्टिट्यूशन से। देन जापान से आपने क्या लिया है, जापान से हमने लिया है प्रोसीजर एस्टैब्लिश बाय लॉ। समझ में आ गई कहानी। अच्छा अभी कैसे, मतलब हम तो एग्जाम सेंट्रिक पढ़ रहे हैं ना अभी, तो कहानी तो हमने सुन ली, कहानी तो एग्जाम में ना पूछेगा ना लिखनी है, पेपर में कैसा क्वेश्चन पूछेगा, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है, depending upon the level of your exam आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है कि प्रोसीजर एस्टैब्लिश बाय लॉ आपने कहां के कॉन्स्टिट्यूशन से डिराइव किया है। ए बी सी डी करके they will give you the option. Ireland दे देगा, जापान दे देगा, फ्रेंच दे देगा और जर्मनी दे देगा। पढ़ा होगा, सुना होगा तो आप आंसर कर पाओगे। इसके अलावा एक कंसेप्ट आपसे क्या करेगा, आपको ऑप्शंस देगा, इधर आपको कंट्रीज के नाम देगा, एक पार्ट पे आपको देगा कि वहां से क्या-क्या डिराइव किया है। Then you have to match the correct option कि यहां से हमने ये चीज ली है, यहां से हमने ये चीज ली है। तो इस तरीके के क्वेश्चन भी आ सकते हैं। तो एक दो बार आप ये सारी चीजें जब पढ़ोगे तो आप इस चीज को आंसर करने के एबल होगे कि क्या चीज हमने कहां से डिराइव की है। और मेजर तीन जो थी ये ब्रॉड कैटेगरीज थी, जिसमें हमने देखा था स्ट्रक्चरल पार्ट, फिलोसफिकल पार्ट और हमने देखा था हमारा पॉलिटिकल पार्ट। कहां कहां से लिया है ये हमें क्लियर हो गया, ठीक है। तो ये हमारा सेकंड फीचर क्लियर हो गया कि it is drawn from various sources. अब हमारे पास हमारा आता है थर्ड फीचर। थर्ड फीचर की हेडिंग आप लोग क्या देख रहे हो, it is a blend of rigidity and flexibility, mixture है, ठीक है, समूह है या आप कह सकते हो <coughs> किसका? रिजिडिटी का, सॉरी रिजिडिटी का एंड फ्लेक्सिबिलिटी का। अभी मैंने क्या मतलब बताया, रिजिड मतलब क्या हो जाता है कि कोई चीज ठोस है जिसमें बदलाव करना मुश्किल है। फ्लेक्सिबिलिटी या इलास्टिक किसी चीज को मैं बोल रही हूं तो मैं बोल रही हूं कि ये लोचशील है या यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी है कि चीजों में चेंज आ सकता है। अब बहुत डिटेल में ये तो हम अभी भी डिस्कस कर चुके हैं और प्रीवियस क्लासेस में भी हमने करा है कि यस कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो रिजिड भी है और फ्लेक्सिबल भी है। कुछ पार्ट जो है, सम पार्ट्स तो चेंज करना इज वेरी डिफिकल्ट। आप देखोगे कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज करने को हम क्या बोलते हैं, मैंने बोला अगर आपको संविधान में बदलाव करना है तो वो क्या बोला जाता है, अमेंडमेंट बोला जाता है। क्या बोला जाता है? अमेंडमेंट। अमेंडमेंट को हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं? संशोधन। तो ये संशोधन करना was difficult for some part. कुछ चीजों के लिए संशोधन करना बहुत डिफिकल्ट होता है। जैसे आपने देखा बेसिक स्ट्रक्चर, संविधान का जो बेसिक स्ट्रक्चर है कहीं लिखा नहीं है क्या होता है, कौन डिसाइड करता है, पिछली क्लास में बताया था सुप्रीम कोर्ट। साथ साथ रिकॉल करते चलो चीजें, कौन डिसाइड करता है कि बेसिक स्ट्रक्चर क्या होगा, सुप्रीम कोर्ट डिसाइड करता है। तो ये जो चीज है ये तो बिल्कुल भी आप चेंज नहीं कर सकते हो, ये तो सुप्रीम कोर्ट बोल चुका है केशवानंद भारती केस में कि basic structure can not be amended, वो तो आप चेंज ही नहीं कर सकते हो, तो वो तो प्योरली रिजिड आप देख रहे हो, हाईली रिजिड है। इसके अलावा भी अमेंडमेंट, जो हम कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करते हैं ना, संविधान में जो बदलाव लाने होते हैं वो आते हैं संविधान के आर्टिकल 368 के थ्रू। आप देख चुके हो ना अभी कितने आर्टिकल हैं हमारे यहाँ, तो एक एक करके आर्टिकल भी आपको धीरे धीरे याद हो जाएंगे। तो संविधान में जो बदलाव लाते हैं यानी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, संविधान संशोधन के लिए कौन सा आर्टिकल यूज किया जाता है, आर्टिकल 368। अब इसमें किस तरीके से बदलाव आते हैं वो तो हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन कुछ बदलाव तो हैं जो आसानी से आ जाते हैं चीजों में, लेकिन संविधान में बदलाव लाने के लिए प्रोसेस जो है वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, थोड़ी सी डिफिकल्टी आती है। तो इसीलिए हम यहाँ पे बोल के चलते हैं कि it is a mixture of rigidity and flexibility. Some part can not be change, कुछ पार्ट तो बिल्कुल चेंज नहीं हो सकते हैं लाइक बेसिक स्ट्रक्चर। कुछ पार्ट में चेंज लाना मुश्किल है क्योंकि उसमें हमें चाहिए होती है स्पेशल मेजोरिटी। ठीक है, अब स्पेशल मेजोरिटी क्या होता है, ये क्या नया वर्ड यूज कर लिया। एक दिन में पूरा कॉन्स्टिट्यूशन थोड़ी पढ़ना है, सब कुछ आज ही थोड़ी सीख लेना है। नाम सुनो, रखो दिमाग में, फ्यूचर में पढ़ेंगे तब बताएंगे। तो स्पेशल मेजोरिटी से कुछ चीजें चेंज होती हैं, तो कुछ चीजें होती हैं स्पेशल मेजोरिटी प्लस आपको चाहिए होता है half of state ratification. Special majority तो चाहिए ही चाहिए, plus half of state ratification. अरे अभी तो स्पेशल मेजोरिटी ही वर्ड डिफिकल्ट था, अभी एक और नया डिफिकल्ट सा वर्ड आ गया। कुछ भी नहीं है, बस हमें कुछ चेंजेस लाने के लिए स्पेशल मेजोरिटी चाहिए और कुछ चेंजेस लाने के लिए स्पेशल मेजोरिटी के साथ साथ स्टेट्स की, मतलब जितने स्टेट इन्वॉल्व हैं उसमें आधे से मेजोरिटी चाहिए ना, उनकी मंजूरी चाहिए उस चीज के लिए। ठीक है, कैसे क्या पूरा डिटेल तो पढ़ना ही है हमें। तो ये चीज शो करती है कि हमारा constitution it is a mixture of rigidity and flexibility. समझ में आ गई यहां से हमें बात, क्या कंसेप्ट कहना चाह रहा है। ठीक है, उसके बाद हम आते हैं federal system with unitary bias. इसमें डिटेल में अलग से क्लास भी डिस्कस करेंगे।
फेडरल स्ट्रक्चर के फीचर क्या होते हैं, यूनिटरी के फीचर क्या होते हैं, ये सब डिटेल में डिस्कस करेंगे। आज हम जब कॉन्स्टिट्यूशन के फीचर कर रहे हैं तो बस हम जस्ट ये वर्ड आपसे डिस्कस करेंगे, इनके बारे में एक डिटेल क्लास भी हम लोग सेपरेटली रखेंगे। तो अभी मैं आपसे बात कर रही हूँ federal system with unitary bias. जब मैं वर्ड यूज कर रही हूँ फेडरल सिस्टम, दिमाग में बिठा लीजिए डुअल गवर्नमेंट, दिमाग में बिठा लीजिए डुअल, दिमाग में बिठा लीजिए डुअल, और यूनिटरी मतलब सिंगल, यूनिटरी मतलब सिंगल, फेडरल मतलब डुअल और यूनिटरी मतलब सिंगल। यहाँ पे द्विशासन की बात, देखो दो पर्टिकुलर अगर मैं बात करूं, मैं कहूं कि indian constitution एक फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन है, तो मुझे प्रूव करना होगा ना मैं कैसे कह रही हूं, ठीक है, तो मैं प्रूव कर दूंगी कुछ बातों से। मैं आपसे कहूंगी कि मेरे कॉन्स्टिट्यूशन में सेंटर और स्टेट दो अलग अलग गवर्नमेंट चल रही है, है ना, दो अलग अलग गवर्नमेंट चल रही है, बाइकैमरल सिस्टम हमारे यहाँ पे देखने को आपको मिलता है। तो ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जिससे मैं ये कह सकती हूँ कि मेरा जो कॉन्स्टिट्यूशन है या मेरे यहाँ जो गवर्नमेंट है पर्टिकुलरली वो फेडरल सिस्टम पे वर्क करती है। लेकिन फेडरल सिस्टम की जब मैं बात करूँ तो मेरे कॉन्स्टिट्यूशन में जो फेडरल सिस्टम है वो किस बेस पे है, यूनिटरी बेसिस पे। मेरे यहाँ पे जो है वो सेंटर स्ट्रॉन्ग है, केंद्र को ज्यादा पावर दी गई है, केंद्र के पास अधिक पावर है एज कंपेयर टू स्टेट। क्या है, केंद्र के पास बहुत अधिक पावर है एज कंपेयर टू स्टेट। तो जब हम कहेंगे, देखो अभी ये सारी पॉइंट मैंने बोला मैं सेपरेट क्लास में आपके साथ डिस्कस करूंगी, तो ये नहीं है कि मैंने कुछ छुड़वा दिया यहाँ पे। वी विल डिस्कस कि फेडरल के फीचर्स क्या होते हैं, यूनिटरी के फीचर्स क्या होते हैं, दैट वी विल डिस्कस. हमारे यहाँ पे सिंगल सिटीजनशिप है वो क्या शो करती है, यूनिटरी सिस्टम शो करती है। तो ऐसे बहुत सारे फीचर्स हैं जो हम लोग क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। सिंगल सिटीजनशिप है वो क्या शो करती है, यूनिटरी सिस्टम शो करती है, राइट, ठीक है। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं federal system with unitary soul. Federal system है लेकिन किस सोल के साथ, यूनिटरी सिस्टम के साथ। अब ये जो वर्ड फेडरेशन है, ये जो वर्ड फेडरेशन है ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी नहीं लिखा है। क्वेश्चन बनेगा इस लाइन से, ध्यान से सुन लीजिए। The word federation is mention nowhere in the constitution. Note it down with you कि ये जो फेडरेशन वर्ड है, ये जो वर्ड हम देख रहे हैं फेडरल, और ये जो वर्ड मैं यूज कर रही हूं यहाँ पे आपके साथ फेडरेशन, ये कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी नहीं लिखा है। Mention nowhere in the constitution, mention nowhere in constitution. अब क्वेश्चन कैसे बनता है, दो तीन स्टेटमेंट दे रखी होंगी और उसमें लिख के दे देगा the term federation is mention in this particular part of the constitution या is mention in the constitution. तो ये बात सही है या गलत है? बिल्कुल गलत है। फेडरेशन पूरे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी नहीं लिखा, ठीक है। <coughs> तो क्या लिखा है फेडरेशन जैसा? हमारे यहाँ पे बी आर अंबेडकर जी ने क्या वर्ड यूज करे हैं? आर्टिकल वन है आपका, पढ़ेंगे ना अभी आर्टिकल वन से स्टार्ट करेंगे पढ़ना आगे। तो आर्टिकल जो हमारा वन है वहां पे लिखा है, क्या वर्ड यूज करे हैं, वहां पे वर्ड यूज करे हैं इंडिया।
ठीक है, that is Bharat, India that is Bharat is union of state. क्या वर्ड यूज करे हैं? वर्ड यूज करे हैं यूनियन ऑफ स्टेट। विजिबल है ये आपको? Union of state word use करे हैं, ठीक है। क्या वर्ड यूज करा है हमारे यहाँ? यूनियन ऑफ स्टेट, ठीक है। हमने देखा क्या यूज करा है, यूनियन ऑफ स्टेट। हमारे यहाँ पे कहीं भी फेडरेशन वर्ड यूज नहीं किया गया है, वर्ड यूज किया गया है आर्टिकल वन में यूनियन ऑफ स्टेट। इतनी बात क्लियर हुई। तो अब हमें समझ में आया कि ठीक है फेडरेशन तो है, फेडरल सिस्टम तो है, but with unitary bias, unitary soul के साथ। आत्मा जो है, स्पिरिट जो है वो कैसी है इसकी, यूनिटरी है, ठीक है, क्योंकि मोर पावर जो है वो किसको दे, दे दी जाती है, सेंटर को दे दी जाती है, ठीक है। और इन केस ऑफ इमरजेंसी, अभी इमरजेंसी क्या होती है विल डिस्कस. इमरजेंसी के केस में तो पूरी तरीके से जो सिस्टम है वो यूनिटरी में चेंज हो जाता है, और ऐसा फीचर जो है वो सिर्फ हमारे indian constitution में ही देखने को मिलता है, इसके अलावा किसी कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा फीचर देखने को नहीं मिलता। क्या कि इमरजेंसी के टाइम पे in case of emergency power जो है, मतलब जो गवर्नमेंट है, जो सिस्टम है, वो पूरी तरीके से कैसा हो जाता है, वो पूरी तरीके से यूनिटरी सिस्टम हो जाता है। Is that clear? ये सब बातें नोट डाउन कर ली। फेडरेशन कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी नहीं लिखा है, बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, याद रखना है। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट फैक्चुअल स्टेटमेंट और जिसको आप दिमाग में रखो, याद रखो, क्या-क्या चीजें हैं, ठीक है। अब फेडरल है यूनिटरी आत्मा के साथ, तो इस वजह से केसी वेहरे ने, केसी वेहरे ने क्या करा है, यूज करा है इसके लिए वर्ड कॉन्स्टिट्यूशन के लिए कि आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है ये क्या है, ये क्वासी फेडरल है। क्वेश्चन आ जाता है किसने कहा है कि कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो क्वासी फेडरल है, किसने कहा है, केसी वेहरे ने कहा है। ये चीज आपको अच्छे से करके चलनी है, ठीक है। उसके अलावा और लोगों ने बहुत सी चीजें यूज करी हैं, ठीक है। क्या यूज करी है, इसके अलावा यूज करी है मॉरिस जोन्स ने। मॉरिस जोन्स ने, ये कुछ चीजें लिख लो, देखो मैचिंग में भी आ सकता है और क्वेश्चन पूछ भी सकता है। मॉरिस जोन्स ने क्या यूज करा है, इन्होंने कहा है कि ये है बार्गेनिंग फेडरलिज्म। क्या है, बार्गेनिंग फेडरलिज्म। क्या वर्ड यूज करा है, बार्गेनिंग फेडरलिज्म। तो केसी वेहरे ने क्या कहा, केसी वेहरे ने कहा कि ये क्वासी फेडरल है। मॉरिस जोन्स ने क्या कहा कि बार्गेनिंग फेडरलिज्म है। इसके अलावा एक और पर्सन है जिन्होंने यूज करा है टर्म कोऑपरेटिव फेडरलिज्म। क्या वर्ड यूज करा है, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म। क्या नाम है उन पर्सन का, उन पर्सन का नाम भी हम लिख के चलेंगे। उन पर्सन का नाम लिखिए ग्रैनविल ऑस्टिन। क्या नाम है, ग्रैनविल ऑस्टिन। क्या यूज करा है इन्होंने, इन्होंने वर्ड यूज करा है कोऑपरेटिव फेडरलिज्म। क्या यूज करा है, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म। देखो आज की क्लास में मैं थोड़ा बहुत फैक्चुअल इंफॉर्मेशन और ज्यादा बता रही हूँ। मैंने टच करा फेडरलिज्म क्या होता है, बेसिक सा यूनिटरी बेस्ड है ये मैंने आपको बताया, बट मैंने फेडरलिज्म एंड यूनिटरी बहुत डिटेल में डिस्कस नहीं करा है। फेडरलिज्म के फीचर्स हैं, यूनिटरी के फीचर्स हैं जो याद करने हैं, पेपर में पूछे जाते हैं, ठीक है ना। तो ये नहीं होना चाहिए कि ये चीज नहीं कराई है, उसको कराना है बट वो इंपॉर्टेंट है इसलिए उसको अलग लेक्चर में कराना है, यहाँ पे उसे मिक्स नहीं करना है क्योंकि यहाँ पे वो खिंच जाएगा तो वो बहुत लंबी कहानी हो जाएगी, ठीक है। उसको हम लोग करेंगे सेपरेट लेक्चर में। यहाँ पे आप थोड़ी सी इंपॉर्टेंट जो फैक्चुअल इंफॉर्मेशन पूछ लेता है, मीनिंग देखा फेडरल का, मीनिंग देखा यूनिटरी का, कैसे फेडरल यूनिटरी दोनों मिक्स है ये देखा। उसके बाद हमने देखा किसने क्या क्या वर्ड यूज करे हैं इसके लिए, क्योंकि ये मिक्सचर ऑफ फेडरल और यूनिटरी कंसेप्ट है। इमरजेंसी के केस में हमारे यहाँ पे फेडरल जैसा कोई सिस्टम बचता ही नहीं है, पूरी तरीके से किसमें चेंज हो जाता है, वो यूनिटरी सिस्टम में चेंज हो जाता है। तो ये तीन नाम और इन तीन नामों के साथ इन्होंने क्या क्या चीज यूज की है ये प्रॉपर आप इसके साथ लिख के चलेंगे, ठीक है। इसको अच्छे से लिख लीजिए यहाँ पे। फिर अगले फीचर पे आते हैं हम लोग अपने। <coughs> ये हो गया हमारा। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि सिंगल सिटीजनशिप का कंसेप्ट। सिंगल सिटीजन सिटीजनशिप अभी पढ़ रहे हैं, अभी भी देखा कि ये शो करता है कि हमारे यहाँ पे कैसी गवर्नमेंट है, यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। कैसी गवर्नमेंट है? यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, यूनिटरी गवर्नमेंट है। क्या हम ऐसा कहते हैं जब आपसे सिटीजनशिप या नेशनैलिटी पूछी जाती है, व्हाट विल यू से? आप बोलते हो ना वी आर इंडियन, हम क्या यूज करते हैं, वी आर इंडियन, ठीक है। क्या हम ये कहते हैं कि हम इस पर्टिकुलर स्टेट से हैं, हम महाराष्ट्र से हैं, हम बंगाल से हैं, हम यूपी से हैं? इस पे याद करो चक दे चक दे इंडिया मूवी का सीन है ना, ठीक है, वहाँ पे डायलॉग है कि आपके स्टेट के नाम ना सुनाई देते हैं ना दिखाई देते हैं, सिर्फ एक ही नाम सुनाई देता है, क्या? इंडिया। तो इंडिया क्या है? नेशनैलिटी है। इंडिया क्या है? सिटीजनशिप है। हमारे यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आप कहोगे कि हम इंडिया के सिटीजन हैं प्लस मैं यूपी का सिटीजन हूँ प्लस मैं यहाँ का सिटीजन हूँ, नहीं, आप वहाँ के, आप वहाँ रह रहे हो बट आप वहाँ के सिटीजन नहीं कहलाओगे। हम सिटीजन कहलाएँगे किसके? इंडिया के। तो ये प्रॉपर सेंटर लेवल की कहानी है। हमारे यहाँ पे सिंगल सिटीजनशिप है, डुअल सिटीजनशिप जैसा कोई कंसेप्ट नहीं है। देखो कश्मीर की कहानी थोड़ी अलग थी बट अब तो उसको डिस्कस करने का मतलब ही नहीं है। अब तो कश्मीर में भी वही सारी कहानी चल रही है जो नॉर्मल बाकी स्टेट में चलेगी, तो उसको अलग से बताने का कोई सेंस नहीं है। बट हाँ, आर्टिकल 370 क्या था कश्मीर का और चीजें चेंज हो गई हैं, वो थोड़ा सा हम नॉलेज के लिए डिस्कस करके चलेंगे आगे क्लासेस में। तो सिंगल सिटीजनशिप की कहानी हमें क्लियर हो गई। इंडिया की सिंगल सिटीजनशिप है जो ये शो करती है कि हमारी यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। आप यहाँ पे डुअल सिटीजनशिप नहीं ले सकते हो। हम ये नहीं कहलाएँगे कि हम स्टेट के और इंडिया के सिटीजन हैं, नो, स्टेट और इंडिया के अलग अलग सिटीजन नहीं हो सकते। प्लस आप इंडिया के सिटीजन हो तो ऐसा भी नहीं कर सकते कि आप बाहर चले गए, आपने कहीं और की सिटीजनशिप ले ली, आप किसी और कंट्री की सिटीजनशिप ले ली, अमेरिका की सिटीजनशिप फॉर एग्जाम्पल आपको मिल गई, तो जैसे ही आपको वहां की सिटीजनशिप मिल जाएगी आपकी इंडिया की सिटीजनशिप ऑटोमेटिकली क्या कर देंगे, कैंसिल कर दी जाएगी।
क्यों? क्योंकि हम लोग क्या कंसेप्ट फॉलो करते हैं, सिंगल सिटीजनशिप का। यहाँ तक की कहानी समझ में आई? ओके, अब आता है integrated and independent judiciary. Word है दो डिफरेंट डिफरेंट वर्ड है। इंटीग्रेटेड मतलब होता है काइंड ऑफ जुड़ा हुआ, है ना, अटैच वर्ड यूज कर सकते हो आप इसके लिए। और इंडिपेंडेंट मतलब होता है कि अलग से, बिल्कुल ठीक है, हम इंडिपेंडेंट होके काम कर रहे हैं, हम किसी पे डिपेंडेंट नहीं है, आश्रित नहीं है। तो यहाँ पे आप किसी पे आश्रित नहीं हो, ठीक है, यहाँ पे कोई आश्रित नहीं होता किसी पे। तो अब इसका जुडिशरी से क्या लिंक कर रहे हैं ये लोग? जुडिशरी आती है आपके दिमाग में, कोर्ट सिस्टम आ जाते हैं सारे, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट की कहानी, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की कहानी, ठीक है, क्या होते हैं, कैसे वर्क करते हैं, क्या फंक्शन है, दैट तो वी विल सी। बट अभी क्या बोलना चाह रहा है ये? अभी ये बोलना चाह रहा है कि एक तो ये इंटीग्रेटेड लेवल पे काम कर रहे हैं, इनका एक प्रॉपर हायरार्की बना हुआ है, एक सीक्वेंस बना हुआ है। आप किसी भी केस के लिए डायरेक्ट भाग के सुप्रीम कोर्ट पे नहीं जा सकते हो, एक सीक्वेंस है चीजों का जो हमें फॉलो करना होता है। तो हम देखते हैं जब हम तीन टाइप के कोर्ट की बात कर रहे हैं, मैंने यहाँ पे टॉप मोस्ट में लिखा क्या, सुप्रीम कोर्ट, सबसे टॉप पे मैंने क्या लिखा, सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, सबसे टॉप, जिसे हम कहते हैं उच्चतम न्यायालय, क्या बोलते हैं हिंदी में अगर मैं बात करूं तो इसे बोलते हैं उच्चतम न्यायालय। कोर्ट क्या होता है, न्यायालय। उसके बाद क्या आते हैं, हाई कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट के बाद क्या आते हैं, हाई कोर्ट। हाई कोर्ट क्या होते हैं, उच्च न्यायालय, ठीक है। उसके बाद आते हैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, आपके क्या आते हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, जो जिला में आपके कोर्ट बनाए गए हैं। डिस्ट्रिक्ट क्या होता है, एक जिला होता है, तो इसके अलावा नीचे हमारे लेवल पे क्या होते हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट किस रिलेटेड होता है, ये जिला अदालत होती है। तो हमारी एक सीक्वेंस बनी हुई है इस तरीके से, ये तीनों आपस में इंटीग्रेटेड हैं। क्या है, इंटीग्रेटेड है। यहां से पर्सन डिससेटिस्फाई होके अपर कोर्ट में अपील कर सकता है और यहां से डिससेटिस्फाई होके इससे अपर कोर्ट में अपील कर सकता है। तो ये सिस्टम काइंड ऑफ क्या है, इंटीग्रेटेड है। ये प्रॉपर क्या है, एक हायरार्की है, एक सीक्वेंस है, ठीक है। ये इस तरीके से प्रॉपर क्या बना हुआ है, सीक्वेंस बना हुआ है। तो ये प्रूव करता है कि सिस्टम, जुडिशरी सिस्टम कैसा है, इंटीग्रेटेड है। वहीं जब मैं बात कर रही हूं इंडिपेंडेंट की, तो इंडिपेंडेंट मतलब क्या होता है, ये अपने डिसीजन के लिए किसी पे भी डिपेंडेंट नहीं होते। यहाँ पे ये किसी की एडवाइस, किसी के ऑर्डर के लिए बाउंड नहीं है, ना तो ये किसी को एडवाइस देने के लिए बाउंड है। जैसे कि सुप्रीम कोर्ट प्रेसिडेंट एडवाइस मांगेगा तो ये जरूरी नहीं होता कि सुप्रीम कोर्ट प्रेसिडेंट को एडवाइस देगा ही देगा, अनलेस एंड अनटिल कोई मैटर बहुत ज्यादा नेशनल इंपॉर्टेंस के लिए से रिलेटेड नहीं है। अच्छा, कोई इंडिया से रिलेटेड बिल्कुल नेशनल इंपॉर्टेंस की बात है, ठीक है, और प्रेसिडेंट जी चले गए सुप्रीम कोर्ट के पास एडवाइस मानने मांगने, सुप्रीम कोर्ट मना कर देगा कि नहीं हम नहीं दे रहे एडवाइस, नहीं। तो नेशनल इंपॉर्टेंस के केस में supreme court के not deny, but generally supreme court के ऊपर होता है कि वो एडवाइस देना चाहते हैं या नहीं। प्लस पार्लियामेंट अपना कोई रूल बना के सुप्रीम कोर्ट पे नहीं थोप सकती है, ना वो उसको एडवाइस कर सकती है, ना वो डिसीजन मेकिंग में इन्फ्लुएंस कर सकती है। तो ये प्रूव करता है कि जुडिशरी कैसी है, इंडिपेंडेंट है।
तो हमने देखा हमारी जुडिशरी कैसी, इंटीग्रेटेड एंड इंडिपेंडेंट जुडिशरी है, ठीक है। उसके बाद आती है बात यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी। नाउ आप लोगों के दिमाग में आएगा ये तो बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं, ये क्या आप हमें बता रहे हो, है ना, ये तो हम बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं, इसमें क्या देखने जैसा है। तो सिंपल सी जो आप पढ़ते आ रहे हो वही चीज है, कुछ नया नहीं है। यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी का मतलब है एवरी पर्सन, देखो अगर मैं मतलब हिंदी में आपसे बात करूं तो सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, अब थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है लिखने में, ठीक है, वयस्क मताधिकार, क्लियर, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी, क्या मतलब होता है इसका? एवरी पर्सन जो कि 18 ईयर और उससे अबव है has the right to vote, ठीक है। क्या मतलब है इसका? 18 year and above has right to vote, has right to vote, उसको वोट डालने का अधिकार है, इररिस्पेक्टिव किस चीज को इग्नोर करके, irrespective of the caste, creed, race, religion, gender, income, ये सब बातों को इग्नोर करके हम ये सब नहीं देखेंगे कि आप किस caste, creed, gender, religion, income group से बिलोंग करते हो। अगर आप 18 प्लस हो तो you have the right to vote. Now मुझे एक बात बताओ कि मैं 18 प्लस हूं, क्या ये शुरू से जब से कॉन्स्टिट्यूशन बना तब से यही एज है? नहीं। Earlier the age used to be 21, पहले जो एज होती थी वोटिंग की वो हुई, वो थी 21 ईयर्स। तो ये जो 21 से 18 ईयर आप लोगों ने एज कर दी, ये कब हुई है? मतलब पहले तो 21 ईयर एज थी, तो अब जब आप कह रहे हो 18 ईयर, तो ये जो पर्टिकुलर एज है ये आपने कब कम की है? तो ये जो एज है ये हमने कम की है प्रॉपर अपने सिक्सटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू। किसके थ्रू करी है? Sixty first constitutional amendment act. Constitution में चेंज करना है, ध्यान से देखो, चेंज करना है, संविधान में संशोधन लाना है, तो एक क्या करना पड़ेगा? <coughs> सॉरी, एक्ट पास कराना पड़ेगा। तो सिक्सटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1988 में कराया गया पास, जिसके थ्रू वोटिंग एज 21 से कितनी हो गई? 18 इयर्स। क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, which constitutional act changed the voting age from 21 to 18 year? The answer is 61st Constitutional Amendment Act 1988. Is that clear? यहां तक के सारे फीचर्स हमें क्लियर हुए हैं अच्छे से, ठीक है। अब बात करते हैं फंडामेंटल राइट्स ड्यूटीज की, ठीक है। फंडामेंटल राइट, देखो ये तीन चीजें थोड़ा सा लिंक करके पढ़ते हैं, rights, duties and DPSP, directive principle of state policy. Fundamental rights हमारे मौलिक अधिकार क्या है, हमारे मौलिक कर्तव्य क्या है, और ये डीपीएसपी क्या है, directive principle of state policy क्या है। देखो तो फंडामेंटल राइट की अगर मैं बात करती हूं आपसे, फंडामेंटल राइट पार्ट थर्ड में लिखे हैं हमारे, कहां लिखे हैं? पार्ट थर्ड में लिखे हैं, ठीक है। फंडामेंटल राइट्स क्या होते हैं बेसिकली, अगर आप मुझे बताएं तो फंडामेंटल राइट्स क्या होते हैं बताइए। फंडामेंटल राइट्स जो होते हैं ये हमारे क्या है, मौलिक अधिकार है। क्या है? मौलिक अधिकार है।
किसको मिले हुए मौलिक अधिकार है ये? सिटीजन्स को मिले हुए। किसको मिले हुए मौलिक अधिकार है? सिटीजन्स को मिले हुए, ठीक है। वही मैं ड्यूटीज की बात करती हूं आपसे, फंडामेंटल ड्यूटीज, ठीक है। अच्छा, फंडामेंटल राइट्स आपके पार्ट थर्ड में आते हैं, डीपीएसपी जो है ये आपका part fourth of the constitution में आता है। वही जो फंडामेंटल ड्यूटीज आती है हमारी, ये जो फंडामेंटल ड्यूटीज आती है ये आती है हमारी पार्ट फोर्थ ए में, फोर ए में। इतनी बात हमें समझ में आ गई। हमने 22 पार्ट देखे देखे और उसके बाद देखा 25 हो गए हैं ना, तो ये पार्ट थर्ड, पार्ट फोर्थ में डीपीएसपी एंड फोर ए में क्या फंडामेंटल ड्यूटीज डिस्कस तो करेंगे अभी इसके बारे में पार्ट वाइज, बट अभी आप क्या बताना चाह रहे हो कि फंडामेंटल राइट क्या, तो कॉन्स्टिट्यूशन का एक important feature fundamental rights, duties and DPSP भी है जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया है। कितने राइट है, क्या राइट है, कौन से आर्टिकल से कहां तक की कहानी है, ये सब तो राइट्स में पढ़ेंगे। फंडामेंटल राइट में हम बात करेंगे आर्टिकल 14 से लेके आर्टिकल 32 तक। एक एक आर्टिकल में बहुत टाइम लगेगा, आराम से एक सीरीज मतलब 4 5 6 क्लास लगा के राइट्स कंप्लीट करेंगे। टोटल हमारे क्या है, 6 फंडामेंटल राइट्स हैं। टोटल क्या है हमारे पास, हमारे 6 फंडामेंटल राइट्स हैं, 6 फंडामेंटल राइट्स हैं। क्या क्या आते हैं, ठीक है, उसमें राइट टू इक्वालिटी की बात की जाती है, ठीक है, समानता की बात की जाती है, इसके अलावा फ्रीडम की बात की जाएगी, उसके अलावा किसकी बात की जाएगी, कल्चरल राइट की बात की जाएगी, उसके अलावा अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन बात की जाएगी, उसके अलावा हमें जो कॉन्स्टिट्यूशन रेमेडी देता है कि अगर हमारे साथ कुछ गलत हो रहा है, हमारे राइट वॉयलेट किए जा रहे हैं, तो हम क्या कर सकते हैं, ये सारे राइट्स की बात इसमें की जाएगी। ठीक है, ये तो किया जाएगा, बट व्हाट एल्स, ये तो पढ़ेंगे हम डिटेल में। फंडामेंटल राइट जो होते हैं ना, वो होते हैं जस्टिशिएबल। अब ये वर्ड क्या है, ये वर्ड एक तरीके से वोकैब, जो पॉलिटिकल थोड़ी सी वोकैब है, वहां पे ये वर्ड आएगा हमारे पास जस्टिशिएबल। तो जस्टिशिएबल क्या होता है, देखिए जो फंडामेंटल राइट्स है, अगर इनका कोई वॉयलेशन कर रहा है, आपके किसी भी फंडामेंटल राइट का कोई वॉयलेशन कर रहा है, तो आप उसके अगेंस्ट क्या कर सकते हो, कोर्ट में जा सकते हो। आप उसके अगेंस्ट क्या कर सकते हो, कोर्ट में जा सकते हो। तो जस्टिशिएबल का मतलब क्या होता है कि आप प्रॉपर कोर्ट में जाके क्या ले सकते हो, एक्शन ले सकते हो। तो when I am saying fundamental right are justiciable, तो अगर आपके कोई फंडामेंटल राइट को वायलेट कर रहा है तो you can directly go to the Supreme Court. आप इस केस के लिए डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो, क्योंकि फंडामेंटल राइट जो है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट कंसीडर किए जाते हैं। ठीक है, फंडामेंटल राइट जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बस इमरजेंसी के केस में आपके कुछ फंडामेंटल राइट को क्या कर दिया जाता है, हटा दिया जाता है। नॉर्मल सिचुएशन नहीं होती, इमरजेंसी में हम फंडामेंटल राइट फ्रीडम की जो बात होती है कि हम धरना दे सकते हैं, हम प्रोटेस्ट कर सकते हैं, ये सब चीजें हम बंद करवा देते हैं। ठीक है, क्या कैसे, तो दैट वी विल डिस्कस.
अब बात करते हैं ड्यूटीज की। फंडामेंटल ड्यूटीज मैं कह रही हूँ पार्ट फोर ए में। अब आप सारे राइट तो मांगना चाह रहे हो कि मैं ये करूंगा, मुझे ये राइट है, मुझे फ्रीडम ऑफ स्पीच है, मुझे ये है, बट आप अपनी ड्यूटीज फुलफिल नहीं कर रहे हो। मतलब बीइंग एन इंडियन सिटीजन, आप इंडिया के रहने वाले नागरिक हो, आप इंडिया की रिस्पेक्ट नहीं कर रहे हो, आप इंडिया के अगेंस्ट नारे लगा रहे हो, आप इंडिया के national song, national anthem, national flag की इंसल्ट कर रहे हो, तो क्या आपको फंडामेंटल राइट देने चाहिए? क्या आपके सारे फंडामेंटल राइट को अवेल कराना चाहिए? तो कुछ आपकी ड्यूटीज भी बनती हैं, बट देखो ड्यूटीज आर नॉन जस्टिशिएबल। क्या होती है? ड्यूटीज नॉन जस्टिशिएबल है, मतलब अगर आप अपनी ड्यूटीज फुलफिल नहीं कर रहे हो ना तो कोई केस नहीं करेगा आप पे, मतलब फिर कोई कुछ नहीं कहेगा। जैसे वही बात हो गई, किसी चीज की डिमांड रखी, हम फुलफिल तो नहीं कर पाए, लेकिन हम वो चीज जरूर चाह रहे हैं जिसकी हमने डिमांड करी थी, तो ये नॉन जस्टिशिएबल है। नॉन जस्टिशिएबल मतलब इसके अगेंस्ट कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा अगर आप इसे फुलफिल नहीं कर रहे हो तो। वही फंडामेंटल राइट अगर आपके कोई वॉयलेट कर रहा है, वेदर कोई और सिटीजन, वेदर कोई ऑर्गेनाइजेशन या फिर सरकार ही कर रही है, तो आप उसके अगेंस्ट कोर्ट में जा सकते हो। ठीक है, अब डीपीएसपी देखा, directive principle of state policy. <coughs> देखिए सबसे पहली बात तो ये आपके बेसिकली एक फिलॉसफी है कॉन्स्टिट्यूशन की, डीपीएसपी की मैं बात करूं, इसे नोवल फीचर कहा। अब क्वेश्चन आता है नोवल फीचर किसे कहा, कॉन्स्टिट्यूशन के किस पार्ट को नोवल फीचर कहा और किसने कहा। ठीक है, तो ये हमने देखा इसे नोवल फीचर कहा, किसने कहा, बी आर अंबेडकर ने कहा। हर लाइन से क्वेश्चन रेज हो रहे हैं तो इसको साथ साथ कवर करके चलना है। बी आर अंबेडकर ने क्या कहा, नोवल फीचर कहा, किसे कहा, डीपीएसपी को कहा, directive principle of state policy को कहा। जो आपके डीपीएसपी होते हैं ये भी हमारे नॉन जस्टिशिएबल इन नेचर होते हैं। क्या होते हैं, कितने होते हैं, कौन कौन सा आर्टिकल आता है, दैट इज सेपरेट डिस्कशन, वो प्रॉपर डिस्कशन करेंगे। बट अभी हम, हमने यहाँ पे देखा कि ये क्या होते हैं, ये नॉन जस्टिशिएबल होते हैं। ये समझ में आया? ये सब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट है। मैंने आपसे कहा ना, एक तरीके से आज की क्लास में हम सारे टॉपिक देख लेंगे जो हमें कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़ने हैं। तो लाइन बाय लाइन यही चीज हम कर रहे हैं। अभी हमें क्या क्या देखना है, हमें यहाँ पे ये सारी चीजें पढ़नी है कॉन्स्टिट्यूशन में। ठीक है, ये लेंदिएस्ट एंड रिटर्न के बारे में मैंने आपको बता दिया चीजें सारी। ठीक है, ये हमने देख लिया। उसके बाद हमने यहाँ पे देखा है अलग अलग सोर्सेज से लिया, ये देखा, इसको हम ट्रिक से पढ़ लेंगे, अभी नहीं याद होगा तो ट्रिक से करेंगे इसे। रिजिडिटी और फ्लेक्सिबिलिटी हमने देखी है चीजें। Unitary bias federal, proper federal structure पे क्वेश्चन हमें करना है, डिटेल में टॉपिक करना है। सिंगल सिटीजनशिप की बात करी तो सिटीजनशिप हमारा बहुत डिटेल में टॉपिक है, पार्ट जो है हम इसको करके चलेंगे, सेकंड पार्ट में है ये पूरा डिटेल सिटीजनशिप की करेंगे हम लोग। जुडिशियरी अलग से हमारा टॉपिक है ही आगे। ठीक है, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी देखा, राइट, ड्यूटीज एंड डीपीएसपी बहुत मेजर पार्ट है कॉन्स्टिट्यूशन का। अगला टॉपिक आ जाता है parliamentary sovereignty and judicial supremacy. इस वर्ड का मतलब मैं आपको पिछली क्लास में बता चुकी हूं, सुप्रीम।
क्या बता चुकी हूँ उस वर्ड का मतलब? सुप्रीम किसके लिए यूज करा था, कहाँ यूज करा था? प्रियम्बल में यूज करा था। तो parliament supreme plus judicial supreme, तो यहाँ पे अलग अलग चीजें हैं। देखो पार्लियामेंट सुप्रीम कैसे? क्योंकि parliament can make the law. Parliament क्या कर सकती है? लॉ बना सकती है। पार्लियामेंट किसी भी चीज के रिगार्डिंग लॉ बना सकती है, इसलिए मैं कह रही हूं कि पार्लियामेंट के पास सुप्रीम पावर है। पार्लियामेंट में डिस्कशन होते हैं, बिल आपके पास होते हैं, देन वो एक एक्ट या फिर लॉ बन जाते हैं। तो इस वे में हम कह सकते हैं कि पार्लियामेंट जो है वो क्या है? सुप्रीम है। वही जब मैं कह रही हूं कि जुडिशियल सुप्रीमेसी, तो जुडिशियल सुप्रीमेसी में ये होता है कि अगर कोर्ट को लग रहा है कि इनके बनाए हुए लॉ जो है वो कुछ चीज को, किसी बेसिक स्ट्रक्चर को, आपके फंडामेंटल राइट को सिटीजन के, या फिर यहाँ पे अपनी कंट्री में लॉ एंड ऑर्डर को ब्रेक कर रहे हैं, तो जो कोर्ट है वो इंटरवेन कर सकते हैं पार्लियामेंट के बनाए हुए लॉज में। समझ में आ रही है बात? तो यहाँ पे इस तरीके से जुडिशियल सुप्रीमेसी भी देखने को मिलती है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दोनों चीजें हैं, हमारे यहाँ पे पार्लियामेंट जो सोवरेनिटी भी है और जुडिशियल सुप्रीमेसी जो यूएसए में कंसेप्ट होता है ना, ये भी हमें देखने को मिलता है। तो it is a mixture of both parliament sovereignty and judicial supremacy. तो हमने कुछ भी कहीं से कॉपी नहीं किया, ये बात आपको दिख रही होगी, ठीक है। इमरजेंसी प्रोविजन की बात की जाती है तो इमरजेंसी क्या होता है, अगेन ये भी पूरा आगे चैप्टर है डिटेल में, यहाँ पे बस इसका थोड़ा सा हम लोग क्या करेंगे, एक तरीके से जस्ट यहाँ पे देख के चलेंगे क्या क्या है इसमें। इमरजेंसी की बात की जाए तो इमरजेंसी मतलब कोई भी ऐसी एक्सट्रीम सिचुएशन जो नॉर्मल सिचुएशन से हटके है, कोई भी एक्सट्रीम सिचुएशन जो नॉर्मल सिचुएशन से हटके है। <coughs> हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सॉरी तीन टाइप की इमरजेंसी मेंशन की गई है, नेशनल इमरजेंसी राष्ट्रीय, ठीक है, स्टेट हो गई और आपकी फाइनेंशियल हो गई। क्या हो गई? National, state and financial. Article की बात की जाए तो इसका आर्टिकल है 352, इसका आर्टिकल है 356 और इसका आर्टिकल है 360। बाकी तो डिटेल में और बहुत कहानी इसके बारे में डिस्कस करेंगे, बट क्यों क्यों लगती है इतना हम आज अभी यहाँ पे देख लेते हैं। नेशनल इमरजेंसी कब लगती है? नेशनल इमरजेंसी लगती है जब या तो आपके यहाँ पे कोई एक्सटर्नल अग्रेशन हो, बाहर से किसी ने हमला कर दिया, ठीक है, एक्सटर्नल अग्रेशन कितनी बार लग चुकी है, क्या है बताऊंगी, ठीक है, इंडिया पाकिस्तान की लड़ाई, इंडिया चाइना की लड़ाई, एक्सटर्नल अग्रेशन हो या फिर आपकी ही कंट्री में कोई आर्म्ड रिबेलियन छिड़ गया हो, तो ऐसे केसेस में हमें लगानी पड़ती है क्या, हम लगा देते हैं, हम डिक्लेयर कर देते हैं नेशनल इमरजेंसी, ठीक है। आर्म्ड रिबेलियन या एक्सटर्नल अग्रेशन मतलब वॉर लाइक सिचुएशन हो गई है ना, बाहर की किसी कंट्री ने कुछ हमला कर दिया है और अब प्रॉपर आर्म्स के साथ लड़ाई हो रही है, तो ऐसी केस में लग जाती है नेशनल इमरजेंसी आर्टिकल 352 के तहत। क्लियर? लगाने के प्रोविजन, इंपैक्ट नहीं पढ़ने अभी, है ना, एक साथ सब नहीं पढ़ना है। स्टेट इमरजेंसी की बात करूं तो जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन की मशीनरी कॉन्स्टिट्यूशन मशीनरी जो है, जो जिस तरीके से काम होना चाहिए, लॉ एंड ऑर्डर हो होना चाहिए, वो फेल हो जाता है। मतलब कोई स्टेट संभाल नहीं पा रहा है कि भैया हमारे यहाँ पे बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है, लोग अपोज जा रहे हैं, मान ही नहीं रहे हैं, अपनी ही चला रहे हैं, तो ऐसे केसेस में सिचुएशन जो है वो गड़बड़ हो जाती है। <coughs> सॉरी, तो इस केस में हम क्या लगा देते हैं, स्टेट इमरजेंसी लगा देते हैं। वही बात करते हैं फाइनेंशियल इमरजेंसी की। फाइनेंशियल इमरजेंसी हमारी कंट्री में अब तक एक भी बार नहीं लगी है। फाइनेंशियल इमरजेंसी ऐसी सिचुएशन होती है जब हमारा फाइनेंशियल स्ट्रक्चर थोड़ा सा हिल जाता है, कंट्री में बहुत ज्यादा क्रेडिट हो चुका है, पैसा नहीं है, मनी सर्कुलेट नहीं हो रही है, ये फाइनेंशियल क्राइसिस की सिचुएशन होती है जिसमें क्या लगती है, फाइनेंशियल इमरजेंसी लगती है। क्राइसिस की सिचुएशन आई है कंट्री में, अभी भी रिसेंट टाइम भी क्राइसिस का चल ही रहा है, आप देख रहे हो इकोनॉमी में, बट यहाँ पे फाइनेंशियल इमरजेंसी आज तक एक भी बार नहीं लगी है। So that is about emergency. ये भी हमें कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़ना है, ये भी कॉन्स्टिट्यूशन का एक इंपॉर्टेंट फीचर है। उसके बाद हम बात करते हैं पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की। देखिए दो टाइप होते हैं गवर्नमेंट के। अगेन ये भी प्रॉपर एक अलग से क्लास है, चैप्टर है, जिसमें हम इन दोनों फॉर्म के डिटेल में फीचर्स क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। यहां पे समझने के लिए हमें क्या देखना है, हमारे दो फॉर्म होते हैं, एक होता है प्रेसिडेंशियल फॉर्म और एक होता है पार्लियामेंट्री फॉर्म। तो ये प्रेसिडेंशियल फॉर्म जो है ये यूएसए में चल रहा है, पार्लियामेंट्री फॉर्म जो है ये हमने अडॉप्ट कर लिया है। हमने क्या अडॉप्ट करा है, parliamentary form. Presidential form of government में क्या होता है कि आपका जो हेड ऑफ द स्टेट होते हैं, हेड ऑफ स्टेट जो है आपके और आपके हेड ऑफ गवर्नमेंट जो है वो कौन है, दोनों प्रेसिडेंट ही है, ठीक है। सुप्रीम टॉप पे कौन बैठा है, प्रेसिडेंट बैठे हैं। बट हमारे यहाँ पे क्या होता है, हमारे यहाँ पे हम पार्लियामेंट को कंसीडर कर रहे हैं टॉप मोस्ट पे, और हमारे यहाँ head of the state and head of the government क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं। ये हम डिस्कस कर चुके हैं आई गेस, कौन कौन होते हैं head of state and head of government. अगर मैं बात करूं हेड ऑफ स्टेट की, ठीक है, तो हमारे यहाँ पे हेड ऑफ स्टेट जो है वो है प्रेसिडेंट, ठीक है, और हमारे यहाँ पे हेड ऑफ जो गवर्नमेंट होते हैं, हेड ऑफ गवर्नमेंट होते हैं prime minister, head of government जो होते हैं वो प्राइम मिनिस्टर होते हैं। वहीं अगर मैं आपसे बात करूं कि जो हमारे यहाँ पे प्रेसिडेंट हैं, हम इन्हें नॉमिनल हेड बोलते हैं, नॉमिनल हेड बोलते हैं, ठीक है, नॉमिनल मतलब नाम के हेड, नाम के लिए प्रॉपर है ना। और जो आपके पीएम होते हैं हम इन्हें क्या क्या बोलते हैं, रियल हेड बोल के चलते हैं। तो नॉमिनल हेड क्यों कह रहे हैं, क्योंकि कोई भी जो डिसीजन होता है वो किसके नेम पे देखने को मिलता है, हमें प्रेसिडेंट के नेम पे देखने को मिलता है। तो हमारे यहाँ पे कौन सा सिस्टम है, पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है, जिसमें head of the state and head of the government क्या होते हैं, they are the different person, that is state का हेड प्रेसिडेंट एंड गवर्नमेंट के हेड प्राइम मिनिस्टर। प्रेसिडेंट को हम नॉमिनल हेड भी बोलते हैं एंड पीएम को हम रियल हेड भी बोल के चलते हैं। वहीं जो ये पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, ये जो आपकी पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, इसको हम लोग कुछ और नाम से भी जानते हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है कि क्या कौन सी गवर्नमेंट होती है ये। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को हम वेस्ट वेस्टमिनिस्टर मॉडल के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से? वेस्टमिनिस्टर मॉडल के नाम से भी जानते हैं।
<coughs> सॉरी, प्लस हम इसे रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट के नाम से भी जानते हैं। क्लियर? रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट, यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी असाइन होती है, यहाँ पे एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेशन के बीच में रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी कि ये लोग क्या होते हैं, उत्तरदायी होते हैं एक दूसरे के लिए। क्लियर? यहाँ पे ये रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट कहलाती है, प्लस वेस्टमिनिस्टर मॉडल कहलाती है। कौन सी government? Parliamentary form of government. Clear है यहाँ तक की बात? हमें हमने सारे फीचर्स डिटेल में देखे हैं। इसके अलावा बहुत सारे और भी चीजें हैं जिन्हें हम फीचर में कैटेगराइज कर सकते हैं, बट हम उन्हें पढ़ चुके हैं इसलिए हम उन्हें यहाँ पे सेपरेटली अलग से डिस्कस नहीं करेंगे। वो क्या क्या वर्ड है मैंने आपको बताया था, मैंने आपको एक वर्ड बताया था सोवरन, मैंने आपको एक वर्ड डिस्कस करा था सोशलिस्ट। ये सिर्फ वर्ड लिखिए क्योंकि हम ये डिस्कस तो पिछली क्लास में कर चुके हैं। सेक्युलर भी है कि स्टेट का अपना कोई रिलीजन नहीं है, प्लस स्टेट किसी रिलीजन को सपोर्ट नहीं करता, सिटीजन फ्री है किसी भी रिलीजन को अडॉप्ट करने के लिए, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको डेमोक्रेसी भी बता दिया था। ऑब्वियस बात है, पूरा जो कॉन्स्टिट्यूशन है ये डेमोक्रेसी को इंश्योर करने के लिए ही तो आया है। क्या है डेमोक्रेसी का concept? To the people, for the people and by the people. उसके अलावा मैंने आपको वर्ड बताया था रिपब्लिक। रिपब्लिक में हमने देखा था कि यहाँ पे मोनार्क सिस्टम नहीं चलता, यहाँ पे हेरिडिटरी सिस्टम नहीं चलता, और हम अपने फीचर किस तरीके से डिराइव करते हैं वो हमने यहाँ पे देखा था, head of the state and head of the government का कंसेप्ट। ये वाले पार्ट आपको क्लियर हुए फीचर्स में, ठीक है। तो ये सारे पार्ट हम डिटेल में प्रियम्बल में डिस्कस कर चुके हैं हम लोग। इसके अलावा अगर आपसे बात की जाए यहाँ पे फीचर्स की, ठीक है, तो हम यहाँ पे देख चुके हैं बहुत सारी चीजें एग्जीक्यूटिव के बारे में, लेजिस्लेटिव के बारे में, फर्स्ट क्लास में हमने मीनिंग पढ़ा था तब हमने जिक्र किया था ना इनके बारे में, और जुडिशियरी के बारे में। तो ये पूरा हमें कॉन्स्टिट्यूशन में ये चीजें पढ़नी है। एग्जीक्यूटिव पढ़ेंगे हम लोग, लेजिस्लेटिव पढ़ेंगे हम लोग और जुडिशियरी पढ़ेंगे हम लोग। क्लियर हुई यहाँ तक की बात? तो अब क्वेश्चन आता है, प्रियम्बल पढ़ लिया, क्या क्या पढ़ लिया, लिस्ट बनाओ, हर क्लास के बाद लिस्ट बनाएंगे क्या क्या कर चुके हैं, ठीक है। हम क्या कर चुके हैं, मेकिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन कर चुके हैं, ठीक है, हो गया हमारा, हो चुका है क्या, कॉन्स्टिट्यूशन में प्रियम्बल हो चुका है, बिल्कुल हो गया। आज की क्लास में हम लोगों ने फीचर्स पढ़ लिए हैं, ठीक है, फीचर्स भी हमारे हो गए। अब आगे क्या, आगे आप किस तरीके से कवर करने की बात कर रहे हो चीजें, तो आगे की अगर मैं आपसे बात करूं तो आगे हम लोग जो अब डिस्कशन करना स्टार्ट करेंगे, हम सबसे पहले पढ़ेंगे यहाँ पे आपके शेड्यूल्स। क्या पढ़ेंगे? सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि यहाँ पे कितने शेड्यूल्स होते हैं। मैंने आपको कितने शेड्यूल्स बताए हैं, मैंने आपको टोटल कितने शेड्यूल बताए हैं, ट्वेल्व शेड्यूल बताए हैं। तो इन ट्वेल्व शेड्यूल्स के नाम और इनके बारे में क्या-क्या चीजें हमें टोटल होंगी, ये ट्वेल्व शेड्यूल हम अपनी नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि टोटल आर्टिकल्स से स्टार्ट करेंगे हम लोग, article one and article and part का मिक्सचर सीक्वेंस में, कि पहला पार्ट ये है, पहले पार्ट में यहाँ से यहाँ तक के आर्टिकल आते हैं, उन सारे आर्टिकल को वर्ड बाय वर्ड हम लोग डिस्कस करके चलेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग आगे इसको कंटिन्यू करेंगे। हमने आज की क्लास में इतना कंसेप्ट देख लिया है फीचर्स का, आप इन प्रॉपर फीचर्स को अच्छे से करेंगे और अगली हर क्लास में हम इन फीचर्स से सारे टॉपिक्स को लिंक करके चलेंगे। Okay, so that's all for today. Thank you for watching the video.